Hey everyone again, welcome back to my page and today we share in organic chemistry most important topic that is tertiary phosphine. उसे पहले, पहले good news शेयर कर देदियों, आपको बदा है, P.W. आपका साकार बैच चलाता है, इनका बैच आप लिए सकते हो, बहुत ईसी लिए आपको यह अविलिबल है, दिख्या, इसकी कोचिंग P.W. सापको मिले, वो भी सिर्फ 2.999 में, तो इससे ज़्यादा बैस्ट आपके लिए कुछ भी नहीं हो सकता, टॉप एजुकेटर्स के थ चेक कर लीजएगा, P.W. के बैच इतने सस्ते, इतने अफॉर्डेबल है, जो कि आपको सेम कहीं भी देखने के लिए नहीं मिलेंगे, तो उसके लिए आपको कांट्यूनिसली लिंक को चेक आउट करना है, स्पेशल जो भी ओफर्स P.W. के होंगे, वह आपके साथ शार करत अब आजाएथ अपने टॉपिक में, टर्सरी फॉस्फीन ऐसा लिए, वैरी शॉर्ट टाइप में ही है, शॉर्ट टाइप में आपको टॉपिक देखने के लिए मिल जाएगा, टर्सरी फॉस्फीन, तो स्टार्ट कर देते हैं, फॉस्फीन is colorless and highly toxic gas with garlic smell, फॉस्फीन क्या ह होता है, जब भी आपसे अगर वैरी शॉर्ट में आता है, तो आपको एकले माल से लिखना है, it is very dangerous gas, plus it smells like garlic, second point, it is highly reactive, यानि कि आप किसी भी product के साथ रखोगे, it will react, okay, second, it can be prepared either by hydrolysis, metal phosphide, यानि कि any 3B with water, कि अगर हम इसे hydrolyze करते हैं, तो हमें metal phosphide लेना पड़ेगा, with water, त सकती है, तो इसकी simple से hydrolysis की reactions होती है, then, और by hydrolysis, white phosphorus with sodium or hydroxide solution, अगर हमें इसे sodium के साथ hydrolyze करना है, तो इसके लिए हमें लेना पड़ेगा, sodium hydroxide, example देख सकते हो, CA3P2 plus 6HOH, is equal to हो जाएगा, आपका 3CAOH twice plus 2PS3, यानि कि phosphine जो gas है, उसके two molecules आपको relate होते दिख जाएंगे, second point, NaOH plus 3H2 is equal to PS3 plus NaOH2PO2 आपको देखने के लिए में जाएगा, यहाँ भी आपकी phosphine जो gas है, वो release हो जाएगी आपके environment में, again the article part पर आजाते है, it is less soluble in water, but more soluble in CS2 and other organic solvent, बहुत easily आपकी phosphine gas जो है, वो water में soluble नहीं होती है, but yes, organic solvent होते हैं, उनके साथ easily soluble हो जाती है, अब आप देख सकते हो, कि जो pH3 phosphine है, pH2R है, इसकी जो degree है, वो 1 degree, 2 degree, 3 degree के according मैंने हापे, इसे distribute किया हुआ है, formula directly आप देख सकते हो, PR3 या जिसे हम pH3 भी बोलते हैं, यह इसका एक open size का जो आपका formula होता है, वो formula है, तो यह एक true to side topic था, जो कि आपका बहुत कब marks में आपको देखन के लिए मिलता है, I hope आपको समझा गया होगा, इसमें इतना वो समझाने जैसा भी नहीं था, तो, hope you like, and if you have any problem, just comment on this post.